हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं लाल मिर्च का बहुत ही चटपटा और तीखा सा अचार, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप एक बार बनाइए और सालों भर स्टोर करके रख सकते हैं। तो दादी नानी के हाथों से तो बहुत बार आपने खाया होगा, तो एक बार आप अपने से बना के देखिए और सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ एक के जी लाल मिर्च ले लिए हैं, आप अपने अनुसार जितना चाहे उतना ले सकते हैं। और सबसे पहले हम यहाँ इसे अच्छे से धो के धूप में चार से पाँच घंटे के लिए सुखा लिए थे और उसके बाद इसका अंदर वाला पार्ट हम निकाल देंगे। तो पहले इसका डंठल निकाल दिए थे, उसके बाद अंदर का पार्ट हम निकाल के हटा देंगे। तो अच्छे से इसे हमें साफ़ कर देना है। इसी तरह से हम दूसरा मिर्च भी साफ़ कर लेते हैं। तो ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। देखने में तो भारी लगता है बनाना, मगर आसान बहुत ही है। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। तो इसी तरह से हम दूसरा बार भी साफ़ कर लेते हैं। तो यहाँ सभी मिर्च को हम पहले से साफ़ करके रख लिए थे। तो अब मेरा ये मिर्च तैयार है। तब इसके लिए हम मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए एक पैन में हम चार टीस्पून सौंफ ले लिए हैं, दो टीस्पून जीरा ले लिए हैं और एक टीस्पून हम मेथी ले लेंगे और 10 से 12 लाल मिर्च, आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, और चार टीस्पून धनिया और चार से पाँच टीस्पून हम सरसों ले लिए हैं, कटोरी में आधा कटोरी, और एक टीस्पून काला मिर्च और एक कटोरी के लगभग हम काला सरसों ले लिए हैं। तो सभी को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। तो ध्यान रहे कि इसे हमें हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है, बस इसे हमें गर्म करना है। तो फ्लेम को लो ही रखिए और इसे हमें हल्का गर्म होने तक भून लेना है। तो ज़्यादा भूनने के बाद इसका टेस्ट बदल जाएगा, इसलिए इसे हमें हल्का ही भूनना है। आप चाहे तो इसे एक दिन धूप में भी सुखा के पीस सकते हैं। तो यहाँ अच्छे से गर्म हो चुका है, तो इस जगह हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हमें ठंडा होने के बाद पीस लेना है। तो इसे हम साइड कर देते हैं। तब इसी पैन में हम एक लीटर के लगभग तेल ले लेंगे और इसे हमें हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म होने देना है, जब तक कि इसमें अच्छा सा धुआँ नहीं उठने लगे। तो तब तक ये गर्म हो रहा है, तब हम अपना मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाला हल्का ठंडा चुका है, तब इसे हम मिक्सर जार में पीस लेंगे। तो पूरा पेस्ट नहीं बनाना है, हल्का दरदरा ही रखना है। तो इसमें आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी मसाला कम ज़्यादा कर सकते हैं। मिर्च आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो। तो यहाँ मसाला तैयार हो चुका है। अब इसमें हम दो टीस्पून अजवाइन ले लेंगे, हाफ टीस्पून कलौंजी ले लेंगे और दो टीस्पून यहाँ हम हल्दी ले लेंगे और एक टीस्पून के लगभग लाल मिर्च पाउडर ले लेंगे और दो टीस्पून हम काला नमक और तीन से चार टीस्पून हम वाइट नमक ले लेंगे। तो इसमें नमक ज़्यादा पड़ता है तो जब भी अचार बनाइए तो नमक का क्वांटिटी कुछ ज़्यादा ही रखना होता है। तब इसमें हम तेल ले लेंगे तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका था तो अब इसे हम अच्छे से मिला देंगे। तो इसमें गर्म तेल डालने से होता है मसाला हल्का पक भी जाता है। तो सभी को हम थोड़ा थोड़ा तेल डाल के इसे हमें मिला लेना है। तो इसमें एक साथ ज़्यादा तेल नहीं डालना है, हमें थोड़ा थोड़ा ही तेल डालना है। तो इस तरह का हमें मसाला तैयार कर लेना है। तो यहाँ हमारा मसाला तैयार है। तो इसमें हम दो नींबू भी ऐड कर देते हैं। तो खट्टा के लिए यहाँ आप आमचूर पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। तो सभी को हम अच्छे से मिला देंगे। तो ये बहुत ही टेस्टी मसाला बनके तैयार होता है। तब इसी में हम मिर्च का जो बीच वाला पार्ट निकाले थे वो भी थोड़ा ऐड कर देंगे। तो देखने में और खाने में भी अच्छा लगता है। तो सभी को हम अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ हमारा मसाला बनके तैयार है। तो इसे अब हम मिर्च में अच्छे से ऐड कर देते हैं। तो आप चाहे तो हल्का हल्का या ज़्यादा भी भर सकते हैं। तो इस तरह से हमें दाब दाब के इसे अच्छे से लगा देना है। आप चाहे तो ऊपर वाला पार्ट सिर्फ हटा के उसमें मसाला ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से ज़्यादा आसानी होता है। तो इसी तरह से हम सभी में अच्छे से भर देंगे। तो ये बनाना बहुत ही आसान है। एक दिन में आपका ये अचार बनके तैयार हो जाता है। तो सभी में हम इसी तरह से भर लेते हैं। तो ठंड के समय में लाल मिर्च बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ सभी मिर्च का अचार बनके तैयार है। तब उसके ऊपर हम गर्म तेल लगा देंगे। तो सभी चारों तरफ से हमें तेल लगा देना है ताकि मिर्च तेल में अच्छी तरह से डिप हो जाए। तो आप चाहे तो इसे डायरेक्ट कंटेनर में भी मिर्च लगा के ऊपर से तेल दे सकते हैं या इस तरह के बर्तन में लगा के भी आप दे सकते हैं। तो ध्यान रहे कि तेल इतना रहे कि मिर्च तेल में डुबा रहे ताकि मिर्च अच्छे से पक जाए। तो इसे आप आठ से दस दिन तक धूप लगा ले या इस तरह भी रख दीजिए तो ये ख़राब नहीं होता है। तो ये बनाना बहुत ही आसान है, तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। तो वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.